हेलो दोस्तों, नमस्ते। Rpsc eo ro भर्ती से संबंधित एक और इंपॉर्टेंट प्रश्नों की क्लास आपके लिए लेकर आ चुका हूँ। वेरी इंपॉर्टेंट इस क्लास में क्वेश्चन रहने वाले हैं, तो क्लास को कंप्लीट देखना है और इसकी पीडीएफ आपको telegram चैनल से मिल जाएगी। इसके अलावा दोस्तों, आपने अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे लाल कलर का बटन है, उसे दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और आपने दोस्तों eo ro की टेस्ट सीरीज अभी तक ज्वाइन नहीं की है तो study with MK application डाउनलोड करके टेस्ट सीरीज आप ज्वाइन कर सकते हो। टेस्ट सीरीज में दोस्तों आपको पार्ट ए और पार्ट बी के फुल लेंथ पंद्रह टेस्ट यहाँ पर मिलने वाले हैं, जिसमें अट्ठारह सौ क्वेश्चन आपको मिलेंगे पूरे कंप्लीट सिलेबस के अनुसार। इसके अलावा दोस्तों आप जो है टेस्ट सीरीज को कितनी भी बार यहाँ पर दे सकते हो, यानी री अटेम्प्ट ऑप्शन आपको मिलेगा। ऑल इंडिया आपकी रैंक यहाँ पर रहने वाली है और दो साल की टेस्ट सीरीज की वैधता रहेगी। तो जल्दी से दोस्तों टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लीजिएगा और प्राइस मात्र वन फोर्टी नाइन रुपीज है, जो कि पूरे राजस्थान में सबसे कम प्राइस हमने रखी है दोस्तों। आपको पता है पाँच सौ रुपये से नीचे कहीं पर भी आपको टेस्ट सीरीज नहीं मिलेगी, लेकिन हम मात्र एक सौ उनचास रुपये में दे रहे हैं। तो इस ऑफर का लाभ उठाइए दोस्तों और टेस्ट सीरीज ज्वाइन कीजिएगा। इसके अलावा दोस्तों वहां से आप जो है eo ro part A और बी के लिए कंप्लीट बुक भी वहां से ई बुक आप ले सकते हो और होम डिलीवरी भी यहाँ से आप मंगवा सकते हो। तो यहाँ पर आप व्हाट्सएप भी कर सकते हो। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। राजस्थान नगरपालिका अधिनियम दो हज़ार नौ की धारा एक सौ छह के अनुसार न्यूनतम कितनी ऊंचाई वाले आवासीय भवन पर विकास प्रभार लगा सकती है? तो चार ऑप्शन आपके सामने हैं। बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा चौदह मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान नगरपालिका अधिनियम दो हज़ार नौ के अनुसार किए जाने वाले व्यापार के लिए अपनी साधारण बैठक में कम से कम कितनी कितने समिति सदस्य की उपस्थिति होना आवश्यक है? तो कितने सदस्य होना जरूरी है? एक तिहाई, वन बाई थर्ड जो है प्रेजेंट होना जरूरी है दोस्तों वहां पर। नेक्स्ट है, राजस्थान नगरपालिका अधिनियम दो हज़ार नौ की धारा एक सौ नब्बे के अनुसार भवन अनुमति और निर्माण समिति द्वारा निर्दिष्ट फुटपाथों की न्यूनतम चौड़ाई किससे कम नहीं होगी? किससे कम नहीं होगी भाई? तो बिल्कुल यहां पर हो जाएगा सड़क के दोनों ओर डेढ़ मीटर, यानी डेढ़ मीटर दोनों ओर होना चाहिए सड़क के, ठीक है ना दोस्तों, इससे कम नहीं होना चाहिए। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है, राजस्थान नगरपालिका अधिनियम दो हज़ार नौ के अनुसार भारतीय संविधान की धारा दो सौ तैंतालीस क्यों के अंतर्गत कौन सा क्षेत्र निर्दिष्ट किया गया है? तो कौन सा क्षेत्र किया गया है? संक्रमणकालीन क्षेत्र। ऑप्शन नंबर बी यहां पर एकदम सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, मुख्य शीर्षों के अंतर्गत अनुमत अनुमानित बजट के वे पक्ष पर दर्ज और राजस्थान नगरपालिका अधिनियम दो हज़ार नौ के प्रावधान के अनुसार नगरपालिका द्वारा अपनाई गई कुल राशि को क्या कहा जाता है? बजट अनुदान, बजट प्रस्ताव, बजट या बजट अनुमान? तो सही उत्तर हो जाएगा बजट अनुदान उसे कहा जाता है दोस्तों, ठीक है ना। अगला प्रश्न है, राजस्थान नगर पालिका अधिनियम दो हज़ार नौ के अनुसार किसी विश्वविद्यालय के वेतन भोगी अंशकालिक कर्मचारी को नगर पालिका निर्वाचन के संदर्भ में कब अयोग्य करार दिया जाता है? तो बताइए, चार ऑप्शन आपके सामने है, इसका सही उत्तर क्या होगा क्वेश्चन नंबर छह का?
तो बिल्कुल दोस्तों यहाँ पर डी करेक्ट हो जाएगा, यदि इस विश्वविद्यालय का नियंत्रण राज्य सरकार द्वारा किया जा रहा हो तो दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट है, राजस्थान नगरपालिका अधिनियम 2009 की धारा 2 के अनुसार कंपनी, कॉरपोरेट, निकाय, फर्म आदि के लिए पारिभाषिक शब्द क्या है? क्या शब्द यूज में किया जाता है? तो नगर निगम, परिषद या अन्य एजेंसी या बिल्डर या स्वामित्व। अगला प्रश्न है, एफ के अनुसार निम्न में से कौन सा एक वहां सही नहीं है जहां पट्टादाता को पता चलता है कि पट्टेदार पट्टा प्राप्त करने में चूक पर है। ये लैंग्वेज दोस्तों नगरपालिका अधिनियम की है और पिछली बार ये प्रश्न आए हुए हैं तो मैंने इंक्लूड किए यहाँ पर बहुत सारे प्रश्न, तो आपको काफी फायदा होने वाला है। इसका सही उत्तर हो जाएगा पट्टादाता अदालत की पूर्व अनुमति के बिना पुनः प्रवेश नहीं कर सकता है। दोस्तों आप बार बार इन प्रश्नों को पढ़ोगे तो आसानी से आपको याद हो जाएंगे। सबके लिए नया चैप्टर है, कोई आपके लिए नहीं है, सबको जो ये भाषा है इसमें प्रॉब्लम आ रही है तो आप अगर ज़्यादा इसको सरल करके पढ़ोगे तो फिर एग्जाम के अंदर प्रॉब्लम हो जाएगी, क्योंकि वहाँ पर इस तरीके की लैंग्वेज आ जाएगी तो फिर आप नहीं जो है आंसर नहीं कर सकते वहाँ पर, ठीक है ना। तो इससे अच्छा है कि आप जो है ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है, राजस्थान की नगर पालिका का गठन कब किया गया था? प्रथम नगर पालिका का, तो ये किया गया था अठारह में, और कमेंट करके बताना कहाँ पर किया गया था। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, तो आपको आता ही होगा। अगला प्रश्न है, राजस्थान की प्रथम नगर पालिका का गठन कहाँ किया गया? चलिए अगला प्रश्न आ ही चुका है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा माउंट आबू के अंदर, सिरोही जिले में, ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों, राजस्थान में स्थानीय स्वशासन का मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है भाई, ये किसने कहा था? ये लॉर्ड रिपन ने कहा था दोस्तों, ठीक है ना। स्थानीय शासन को मैग्ना कार्टा, ठीक है ना, लॉर्ड रिपन ने कहा था। रॉयल कमीशन 1907 की सिफारिश पर स्थानीय निकायों को प्रांतों को कब सौंपा गया था? तो ये सही हो जाएगा भारत शासन अधिनियम 1919। इसे क्या, क्या नाम दिया गया है यह भी आपको बताना है। क्या कहते हैं इसे, मार्ले मिंटो कहते हैं या मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड, दोनों में से क्या कहते हैं? ये बार बार एग्जाम में आता है आपका। प्रांतों को स्वायत्तता दी गई है, तो ये दी गई है आपके भारत शासन अधिनियम 1935 के द्वारा। नेक्स्ट है, राजस्थान नगर निकाय के संदर्भ में संविधान में प्रयुक्त शब्द कौन सा है? तो ये हो जाएगा आपके स्थानीय स्वशासन। स्थानीय स्वशासन, ये क्वेश्चन भी आपका आ चुका है एग्जाम में। अगला प्रश्न है, राजस्थान में नगर परिषद कौन सी श्रेणी की नगर पालिका को कहा जाता है? तो ये कहा जाता है भाई आपके नगर पालिका द्वितीय श्रेणी, ठीक है ना, नगर परिषद द्वितीय श्रेणी को कहा जाता है, ठीक है ना, ध्यान रखना आपको। और फर्स्ट को तो नगर निगम आपका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, नगर निकायों के निर्वाचन के बारे में सही कथन बताना आपको। नगर निकायों के तीन स्तरीय पार्षदों का चुनाव प्रत्यक्ष विधि से किया जाता है। त्रिस्तरीय निकायों के सभी अध्यक्षों का चुनाव अप्रत्यक्ष विधि से किया जाता है। नगरीय निकायों का चुनाव मुख्य निर्वाचन अधिकारी द्वारा किया जाता है।
तो ए हो जाएगा एक और दो, यानी नगरीय निकायों के तीन स्तरीय पार्षदों का चुनाव प्रत्यक्ष विधि से किया जाता है और त्रिस्तरीय निकायों के सभी अध्यक्षों का चुनाव अप्रत्यक्ष विधि से किया जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर दोनों आपके सही हो जाएंगे। नेक्स्ट है, नगरीय निकायों के पदाधिकारी का कार्यकाल कितना होता है? यहाँ पर कार्यकाल पूछा गया है, तो कार्यकाल हो जाएगा दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर ए, निर्वाचन तिथि से पांच वर्ष, यानी जो है मोस्टली पांच साल का ही कार्यकाल होता है, ठीक है ना। अगला प्रश्न है, नगरीय निकायों के कार्यों का उल्लेख हुआ है, तो कार्यों का उल्लेख बारहवीं अनुसूची में है, आपको पता है ग्यारहवीं में पंचायत राज की है, ठीक है ना, बारहवीं अनुसूची में कितने विषय हैं नगरीय निकाय की, यह भी आपको बताना है, ठीक है, कमेंट करके। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में नगरपालिका कानून कब बनाया गया था? तो यह बनाया गया था उन्नीस सौ चौरानवे में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य के किस शहर में दो नगर निगम स्थापित नहीं है? ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है। टोटल अभी आपको पता है दस है नगर निगमों की संख्या, तो कौन सा जो शहर है उसमें दो नहीं है? तो अजमेर के अंदर नहीं है भाई, अजमेर में एक ही है, जयपुर में दो है, जोधपुर में दो है और कोटा में दो है, ठीक है, उत्तर और दक्षिण। तो इस तरीके से आपके सात और एक एक इनमें बढ़ गया तो कितने हो गए? दस, यानी टोटल जो है दस नगर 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 निगम है अभी वर्तमान में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्मार्ट राज प्रोजेक्ट क्या है? तो ये प्रोजेक्ट है शहरी निकायों में ई गवर्नेंस प्रोजेक्ट, ठीक है, शहरी निकायों में ई गवर्नेंस प्रोजेक्ट। दोस्तों आपने अगर अभी तक ऑनलाइन टेस्ट सीरीज ज्वाइन नहीं की है यूआरओ की, तो टेस्ट सीरीज आप जरूर ज्वाइन कीजिएगा। पंद्रह टेस्ट आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं, मात्र वन फोर्टी नाइन रुपीज़ यहाँ पर प्राइस रखी है। तो एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिएगा, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। इसके अलावा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर ये पीडीएफ आपको निःशुल्क मिल जाएगी। अधिक जानकारी के लिए आप यहाँ पर व्हाट्सअप कर सकते हो और ई बुक फॉर्मेट में भी जो है आप अपनी पुस्तकें वहाँ से ले सकते हो एप्लीकेशन से। तो मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में, आशा करता हूँ जानकारी अच्छी लगी होगी। अब प्रश्नों की संख्या हम बढ़ाने वाले हैं जल्दी जल्दी, आपके लिए चालीस से पचास प्रश्न यहाँ पर करने वाले हैं। और पार्ट ए के लिए भी लाइव क्लास जो है शाम को आठ बजे रहती है, तो आप ज्वाइन कर सकते हो उसको भी, वेरी इंपॉर्टेंट, उसमें भी टॉपिक वाइज शुरू करने वाले हैं। तो मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू. और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं कर रखा है, बेल आइकन प्रेस कर लेना। धन्यवाद।